हेलो फ्रेंट आज की कहानी में आप सभी का स्वागत है और आज की कहानी है अकबर बीरबल मौम का शेर तो चलिए शुरू करते हैं चैनल पर नई हैं चैनल को लाइक, शेर एंड सस्क्राइब भी जरू करें सालों पहले की बात है जब राजा एक दूसरे को पैगाम के साथ ही कुछ पहेलियां भी भेजा करते थे ऐसे ही किसी एक राजा का दूद सर्दियों के मौसम में एक दिन मुगल समराज्य के बादशा अकबर के दरबार में पहुँचा वह अपने साथ पहेली के रूप में पिंजरे में कैद एक नकली शेर लेकर गया था राजा ने पहेली के साथ एक ऐसा पैगाम भी बेजा था पैगाम में लिखा था कि क्या मुगल राज में ऐसा कोई बुद्धिमान है जो पिंजरे और शेर को चुवे बिना शेर को बाहर निकाल सके अब मुगल समराट अकबर सोच में पढ़ गए कि आखिर शेर और पिंजरे को हाथ लगाए बिना भला शेर को कैसे बाहर निकाला जा सकता है पिंजरे से शेर को बाहर निकालने के लिए एक व्यक्ति को एक ही बार मौका मिलेगा अकबर काफी परिशान हो गए उन्हें लगा कि यह तो बहुत मुश्किल है और अगर शेर को पिंजरे से बाहर नहीं निकाल पाए तो मुगल राजे की काफी बदनामी भी होगी ये सब सोस्ते सोस्ते उन्होंने दरबार में मौझूद सभी की तरफ देखते हुए पूछा है कोई जो इस पहेली को सुलजा सके लेकिन हर कोई इसी सोच में डूबा रहा कि आखिर यह संभव कैसे हो सकता है अगर के पूछने पर जब किसी ने जवाब नहीं दिया तो उन्होंने अपने वजीर बीरबल की याद आने लगी जो सभा में मौझद नहीं थे उन्होंने तुरन दरबान को भेजकर बीरबल दरबार में हाजिर होने का आदेश भिजवाया लेकिन अफसोस बीरबल किसी सरकारी काम से राज्जे से बाहर गए हुए थे रात बर अगबर इसी सोच में डूबी रही कि आखिर पहीली को कैसे सुलजाया जाए दूसरे दिन फिर दरबार लगा लेकिन बीरबल की कुरसी खाली देकर अगबर उदास हो गए बादशान एक बार फिर दरबार उसे पूछा क्या किसी के पास इस शेर को पिंजले से बाहर निकालने की कोई तरकीब है इतने में एक दरबार अकबर के सामने आया और उसने शेर को पिंजले से निकालने की कोशिश की लेकिन वो नाकामियाव रहा दूसरे दर्बान ने पहली सको सुलजाने के लिए एक जादुकर को बुलाया लेकिन वो भी विफल रहा कोशिश करते करते शाम होने को आई तबी बीरबल दर्बार में पहुंचे अकबर को परिशान देकर बीरबल ने पूछा क्या बात है समराज आप इतने परिशान क्यों है बादशा ने तुरंट शेर से जोड़ी पहली के बारे में बीरबल को सब कुछ बताया अकबर ने बीरबल से पूछा क्या तुम इस शेर को पिंजरे से बाहर निकाल सकते हो बीरबल ने कहा हाँ मैं कोशिश कर सकता हूँ अकबर बहुत खुश हुए क्योंकि मुगल समराजे में बीरबल जैसा बुद्धिमान और चतुर दूसरा कोई नहीं था शेर को पिंजरे से बाहर निकालने के लिए बीरबल ने अकबर से कहा कि उन्हें दो सुलकती हुई लोहे की छड़ वे सरीय की आवशकता है शेंशा ने तुरंद इसकी ववस्ता करने को कहा जैसे ही बीरबल ने लोहे की छड़ मिली तो उन्होंने पिंजरे को छुए बिना छड़ को अंदर पहुचा कर उसे लकली शेर पर रख दिया शेर लोहे की गरम छड़ की सपर्ष के आते ही पिधलने लगया क्योंकि वह मॉम का था देखते ही देखते पूरा शेर मॉम के रूप में पिंजरे से बाहर निकल गया बीरबल की इस अकल मंदी पर अकपर बहुत प्रसन हुए उन्होंने बीरबल से पूछा अरे आखिर तुम्हें पता कैसे चला कि पिंजरे के अंदर मॉम का शेर कैद है बीरबल ने बड़ी ही नमरता से जवाब दिया हुजूर बस शेर को गोर से देखने की जरत थी मैंने जब पहिली के बारे में जानने के बाद उसे गोर से देखा तो ये लगा कि हमॉम का शेर हो सकता है साथ ही राजा ने यहे भी नहीं बताया था कि शेर को कैसे बाहर निकालना है तो मैंने उसे पिगला कर बाहर निकाल दिया इधर दर्बार में बीरबल की जैजै कार होने लगी उदर पहीली लेकर अकबर के दरबार पहुंचा राज़ूद अपने राज़ वापस लोड़ गया और वीवल के इस कारनामे के बारे में राज़ा को बताया कहा जाता है कि उस दिन के बाद से राज़ा ने ऐसी पहली भीजना छोड़ दिया था मौम का शेर कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि अकल मंदी से सब कुछ संभव है हर जगर बल नहीं बलकि बुद्धी का परयोग किया जाना चाहिए दिमाग से हर समस्या का समधान हो सकता है तो आज की कहानी आप सभी को कैसी लगी जरूर बताइए का मिलती है नेक्स वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत धन्यवान और मुझे कॉमेंट्स करके जरूर बताइए कि आपको कैसी लगी